यकीन जानिए ये बहुत ही अच्छा रहेगा, आप बहुत चीज़ें जाके वहाँ पे सीखेंगे। बिकॉज़ इस रिसर्च का मोटिव भी यही है कि जो बच्चे रिसर्च के फील्ड में आगे आना चाहते हैं, साइंस की फील्ड में आगे जाना चाहते हैं, उनके लिए ये बनाई गई है ताकि उनका जो इंटरेस्ट है वो इसके लिए डेवलप हो जाए। तो ये बहुत ये फेमस इंस्टीट्यूशन है पूरे इंडिया का। हेलो मेरे दोस्तों, अगर आप BSc कर रहे हो या फिर MSc कर रहे हो तो ये एक रिसर्च इंटर्नशिप निकल के आई है जिसमें आप अप्लाई कर सकते हो। और जिस कॉलेज में निकल के आई है, जिस इंस्टीट्यूशन में निकल के आई है, वो बहुत ही ज़्यादा प्रेस्टिजियस कॉलेज है। तो अगर आपको इस प्रेस्टिजियस कॉलेज के अंदर आपको मिलता है रिसर्च करने के लिए, तो आपके लिए ये बहुत ही बेहतरीन बात होगी कि आप इस इंस्टीट्यूट में जाके रिसर्च कर पाएँ। और ये रिसर्च की जो ड्यूरेशन है ये समर रिसर्च है, कुछ दिनों के लिए ही ये इंटर्नशिप या फिर ये रिसर्च करवाई जाती है। तो जब आप इस रिसर्च को कंप्लीट कर लेंगे तो आपको इनकी तरफ से एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा जिससे ये पता चलेगा कि आपने इस इंस्टीट्यूट में इतने दिन के लिए इस प्रोजेक्ट के ऊपर रिसर्च किया है। तो जिससे आप फर्दर अगर कहीं जॉब के लिए जाएंगे तो उन्हें पता चल जाएगा कि आपके पास पीरियर पहले से ही एक्सपीरियंस है और आपने इस कॉलेज से इंटर्नशिप करी हुई है, तो वो उसे एज ए एक्सपीरियंस के तरीके से काउंट करेंगे। और डेफिनेटली आपको जब आप फर्दर अपना कैरियर परस्यू करेंगे, जहां पे भी जॉब के लिए जाएंगे, वहां पे वो आपको इस इंटर्नशिप के सर्टिफिकेट को दिखाएंगे तो वो डेफिनेटली इस बात को कंसिडर करेंगे। ठीक है, तो बात करते हैं कौन सा इंस्टीट्यूट है। ये देखिए मेरे पीछे यहाँ पे लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है Indian Institute of Science Education and Research. तो यही है हमारा इंडियन, इसे हम IISER बोलते हैं। और ये कौन सा IISER है, ये मोहाली के अंदर है। ठीक है, तो और भी IISER है इंडिया के अंदर, बट ये मोहाली वाला है। तो मोहाली वाले में ही ये समर रिसर्च प्रोग्राम निकल के आया हुआ है। तो आप इसमें जो समर रिसर्च प्रोग्राम है, जो उसकी ड्यूरेशन रहेगी वो छः से लेके आठ सप्ताह की रहती है। तो जब आपकी छुट्टियां पड़ेंगी आपके कॉलेज की, उसी ड्यूरेशन में आप यहाँ पे जाके इस समर रिसर्च को कर सकते हो मोहाली के अंदर। ठीक है, तो देख लेते हैं कि अभी यहाँ पे कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, अप्लाई करने के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो है, अगर आप BSc कर रहे हैं तो उसके सेकंड या Third Year में होना चाहिए। अगर आप BSc कर रहे हो तो सेकंड या Third Year में हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप MSc कर रहे हो तो अगर First Year में हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। BSc सेकेंड या Third Year वाले अप्लाई कर सकते हैं, और MSc जो कर रहा है वो First Year में है तो भी वो अप्लाई कर सकता है। या BSc MSc के इक्विवेलेंट कोई और आपके पास डिग्री है तो भी आप इस रिसर्च इंटर्नशिप में अप्लाई कर सकते हैं। यकीन जानिए ये बहुत ही अच्छा रहेगा, आप बहुत चीज़ें जाके वहाँ पे सीखेंगे। बिकॉज़ इस रिसर्च का मोटिव भी यही है कि जो बच्चे रिसर्च के फील्ड में आगे आना चाहते हैं, साइंस की फील्ड में आगे जाना चाहते हैं, उनके लिए ये बनाई गई है ताकि उनका जो इंटरेस्ट है वो इसके लिए डेवलप हो जाए। तो ये बहुत ये फेमस इंस्टीट्यूशन है पूरे इंडिया का। डेफिनेटली अगर आपका होता है तो आप बहुत कुछ वहाँ पे सीखेंगे। Duration six to eight week रहेगी, मैंने आपको बता दिया है। और मोहाली में ही आपको जाके ये इस इंटर्नशिप को करना होगा। जो इंटर्नशिप की जो ड्यूरेशन रहेगी वो पंद्रह मई से शुरू होगी, बाईस जुलाई तक चलेगी। तो आप देख लीजिए पंद्रह मई से बाईस जुलाई तक ही चलेगी। और इसकी जो डेट्स यही फिक्स रहेंगी, बदली नहीं जाएंगे। तो आप पहले से ही देख लीजिएगा कि अगर इस ड्यूरेशन में आप फ्री हैं तो आपको डेफिनेटली अप्लाई कर देना चाहिए इसके लिए। ठीक है, देखिए यहाँ पे ना ये इंटर्नशिप जो ये रिसर्च है ना वो दो टाइप की करके रखी गई है। पहला होगा पहला आपको रिसर्च करवाई जाएगी। रिसर्च में क्या होता है, इसमें कंसल्टेशन करवाई जाती है, आपको एक सुपरवाइजर दिया जाएगा और आपको कंसल्टेशन करनी होगी जो रिसर्च के फील्ड में होगी रहेगा। और जो दूसरा है वो दूसरा है इंटरडिसिप्लिनरी कोर्स ऑफ वर्क। इसमें क्या रहेगा, देखिए सिंपल है, पहला रिसर्च के फील्ड में रहेगा, आपको कंसल्टेशन करनी होगी। जो दूसरा टाइप रहेगा इस रिसर्च का, उसमें कुछ लेक्चर दिए जाएंगे। लेक्चर का मतलब ये जो साइंटिस्ट होते हैं वो आपके थ्योरेटिकली वो चीज़ों को सिखाएंगे, ठीक है। तो डेफिनेटली इस पूरे रिसर्च को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, पहला रिसर्च के पार्ट में और दूसरा कोर्स वर्क के पार्ट में। रिसर्च के पार्ट में आपको कंसल्टेशन सिखाई जाएगी और कोर्स के पार्ट में आपको थ्योरेटिकल चीजों बताई जाएगी वहां पे रिसर्च से रिलेटेड, ठीक है। तो अगर आप इसे कंप्लीट कर लेंगे तो आपको मोहाली की तरफ से, मोहाली IISER की तरफ से एक सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा कि आपने वहां से कंप्लीट किया हुआ है, ठीक है। तो आपको अप्लाई कैसे करना देख लीजिए। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है क्लिक here, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने गूगल फॉर्म खुल जाएगा। बस इस गूगल फॉर्म को सिंपली भरते चले जाना है और आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। देख लीजिए आपको email, name, mobile number, correspondence address और नेक्स्ट करते चले जाना है और ये गूगल फॉर्म भरते हुए चला जाएगा। Last Date की बात कर लेते हैं। देखिए Last Date रहेगी 22 मार्च, याद रख लीजिए 22 मार्च इसकी Last Date है, तो उससे पहले आपको इसको अप्लाई कर देना है, ठीक है। अब देख लीजिए इन्होंने जो स्टूडेंट है ना, स्टूडेंट्स को इन्होंने तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया है। पहली कैटेगरी, अब अक्सर बच्चे सोचते हैं कि क्या ये रिसर्च करने से हमें कुछ पैसा मिलेगा या हम वहां जाएंगे, कहाँ रहेंगे, कहाँ खाएंगे, सारी चीजों को इन्होंने बता रखा है। पहली चीज है जो कैटेगरी ए के स्टूडेंट्स होंगे उनको कुछ नहीं दिया जाएगा। कैटेगरी ए के जो स्टूडेंट है उन्हें कुछ नहीं दिया जाएगा, उन्हें अपने रिसर्च का जो खर्चा है खुद ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो कैटेगरी ए के स्टूडेंट होंगे। कैटेगरी बी के स्टूडेंट वो होंगे जिन्हें कुछ कुछ चीजें दी जाएंगी, कुछ कुछ हो सकता है पैसा दिया जाए या Accommodation दे दिया जाए या फूड दे दिया जाए। तो कैटेगरी बी टाइप के स्टूडेंट्स को कुछ सपोर्ट दिया जाएगा। कैटेगरी ए टाइप के स्टूडेंट को कुछ नहीं मिलेगा मोहाली की IISER Mohali से। कैटेगरी बी टाइप को कुछ ना कुछ सपोर्ट दिया जाएगा ताकि वो इस समर रिसर्च को कर पाए। और जो कैटेगरी सी स्टूडेंट्स होंगे, जो बाकी बचे स्टूडेंट्स होंगे, उन स्टूडेंट्स को देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है, उन स्टूडेंट को रहने के लिए फ्री में जगह दी जाएगी। तो जो कैटेगरी सी स्टूडेंट्स होंगे वो उन्हें रहने के लिए फ्री में जगह दी जाएगी। और स्टूडेंट हैं कैटेगरी सी के स्टूडेंट को लिए रहने के लिए Accommodation दिया जाएगा। और जो कैटेगरी ए और बी टाइप के स्टूडेंट बचे हैं, अगर वो चाहते हैं वहां पे रहने के लिए IISER Mohali में, तो उन्हें कुछ पैसा पे करना होगा और वो वहीं पे Accommodation दे देंगे, ठीक है। तो तीन टाइप के स्टूडेंट होंगे। पहले जो ए कैटेगरी में होंगे वो लोग अपना सारा खर्चा खुद करेंगे। कैटेगरी बी टाइप के स्टूडेंट को कुछ सपोर्ट दिया जाएगा। कैटेगरी सी टाइप के स्टूडेंट को आ, उन्हें जो फ्री में Accommodation दिया जाएगा, ठीक है। और बाकी ए और बी अगर सोच रहे हैं कि हम जाके कहाँ पे रहेंगे तो वो वहां पे जाके रह सकते हैं, बट आपको कुछ नॉमिनल फीस देनी पड़ेगी। तो यही इन्होंने तीन टाइप के स्टूडेंट में बांटा है। जो बच्चे अपना खुद खर्चा कर सकते हैं वो ए में रखेंगे, जो बच्चे थोड़े मीडियम फैमिली से रहेंगे तो उन्हें बी में रखा गया है, उन्हें कुछ सपोर्ट दिया जाएगा। जो सी टाइप के स्टूडेंट होंगे उन्हें रहने के लिए फ्री में Accommodation दिया जाएगा। और बाकी स्टूडेंट अगर सोच रहे हैं वो कहाँ रहेंगे तो वो भी वहां रह सकते हैं, बट उन्हें थोड़ा चार्ज देना पड़ेगा। ये बात यहाँ पे लिखी गई है, ठीक है।
आई होप ये बातें आप समझ गए होंगे। और अप्लाई करने के लिए सिंपल यहाँ पे आपको जाना है, क्लिक here पे अप्लाई कर देना और ये गूगल फॉर्म को भर देना, आपका फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। सारी डिटेल्स आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे मिलेगी, आप सिलेक्टेड हैं कि नहीं ऑफिशियल वेबसाइट पे सारी डिटेल्स मिलेगी, ठीक है। तो आपको कुछ ऐसा करना नहीं है, बहुत सिंपल से फॉर्म भर के आपको वेट करना और ऑफिशियल वेबसाइट रेगुलर बेसिस पे विजिट करनी है ताकि आपका अगर सिलेक्शन हो तो पता चल जाए। और आपको रेगुलर बेसिस पे अपनी ईमेल भी चेक करनी है क्योंकि ये ईमेल भी भेज सकते हैं, अनऑफिशियल वेबसाइट भी चेक करते रहना है, ठीक है। बट अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत आती है फॉर्म को भरने में, कहीं भी कोई भी परेशानी है, तो डेफिनेटली आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। आप मुझे मेरे पर्सनल व्हाट्सएप पे भी भेज सकते हैं या इंस्टा पे भेज सकते हैं या टेलीग्राम पे भी भेज सकते हैं, कभी भी भेज सकते हैं। कहीं कोई तकलीफ आती है स्क्रीनशॉट लीजिए, भेज दीजिए, हम आपको उसकी मदद कर देंगे, ठीक है। तो या फिर अगर आपको कोई परेशानी है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि दूसरे लोगों तक भी ये वीडियो पहुंचे तो डेफिनेटली कोई ना कोई होगा जिसे इसकी जरूरत होगी, तो आप अगर चाहें तो उसे शेयर भी कर सकते हैं इस वीडियो को, ताकि वो इस रिसर्च, अ, प्रोग्राम को कर पाए। आई होप मैंने सारी डिटेल्स कवर कर दी है, बट फिर भी अगर कुछ भी तकलीफ है तो प्लीज़ आप हम तक पहुंचिए, चाहे व्हाट्सएप से, इंस्टा से या TELEGRAM CHANNEL से।